वैसाली में एक युवक का हाथ पैर बांध कर दबंगों ने लाठी डंडे से जब कर पिटाई कर दी और सोशल मीडिया पर वीडियो वाइरल कर दिया आपको बता दे कि घटना हाजी पूर सदर थाना छेतर के चंद्रा लैगाओं की है वाइरल वीडियो में एक युवक के हाथ पैर बांध कर दो दबंग उसे लाठी डंडे से पीट रहे हैं यही नहीं युवक की जबरजस्ती पिटाई का वीडियो पर कैप्शन ही लिखा हुआ है डीजे ऐसे बसता है आपको बता दे कि पीडित युवक अविशे कुमार ने सदर थाना में एक लिखित आवेदन दे कर आरोफ लगाया है कि उसे स्मैक बेचने के लिए कुछ लड़कों ने कहा था लेकिन जब उसने इंकार कर दिया तो फाइरिंग करते हुए उसे अगवा कर केले के बागान में ले गए यहां उसके हाथ पैर बांद कर उसके साथ जबरजस्ती पिटाई की गई पिटाई के दौरान जब वेहोस हो गया तो पानी की छीटे डाल कर उसे होस में लाया गया और फिर उसकी पिटाई की गई अविशेक कुमार ने आवेदन में आगे लिखा है कि पिटाई कर रहे वदमाशों के पिता मौके पर पहुच गए जिसकी वज़े से उसकी जान बच पाई आवेदन के आधारवा पुलिस ने तौरित कारवा वही इस विज़े में सदर SDPO रागो दयाल ने बताया कि यूवक ने पिटाई करने के संबंदी आवेदन दिया था इस मामले में एक आरोपी को ग्रफतार भी किया जा चुका है इसके साथ ही उन्होंने बताया कि यूवक की पिटाई का वीडियो सोसल मीडिया पे वारल किया गया ब्यूरो रिपोर्ट आई पियन